जय हिंद, जय भारत मेरे प्यारे दोस्तों। दोस्तों आज है 17 जून 2024 और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया गया है? तो 20 जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस। दोस्तों विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है? तो 20 जून को मनाया जाता है विश्व शरणार्थी दिवस। मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे दोस्तों जून महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए हैं? तो विश्व दूध दिवस 1 जून। दोस्तों विश्व दूध दिवस कब मनाया गया है? तो 1 जून को मनाया गया है विश्व दूध दिवस। Happy global day of parents कब मनाया गया? तो 1 जून को मनाया गया है happy global day of parents. अंतर्राष्ट्रीय यौन कर्मी दिवस 2 जून। विश्व साइकिल दिवस कब मनाया गया है? तो 3 जून को मनाया गया है। विश्व पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया गया है। संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस 6 जून को मनाया गया है, संयुक्त राष्ट्र रूसी भाषा दिवस। विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस 7 जून। विश्व प्रत्यानयन दिवस कब मनाया गया? तो 9 जून को मनाया गया है दोस्तों। दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय अभिलेखागार दिवस कब मनाया गया? तो 9 जून को। अंतर्राष्ट्रीय खेल दिवस 11 जून। राष्ट्रीय खेल दिवस 29 अगस्त को मनाया गया है। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया जाता है। मेरे प्यारे दोस्तों विश्व रक्तदाता दिवस 14 जून। विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस 15 जून। वैश्विक पवन दिवस 15 जून। और फादर्स डे कब मनाया जाता है? तो फादर्स डे मनाया जाता है 16 जून को। दोस्तों फादर्स डे कब मनाया जाता है? तो 16 जून को मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। और विश्व शरणार्थी दिवस कब मनाया जाता है दोस्तों? तो ये मनाया जाता है 20 जून को। मेरे दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो अजीत डोभाल को हाल ही में अभी राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है। किसे नियुक्त किया गया राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार दोस्तों? तो अजीत डोभाल को। मेरे दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सामाजिक सुधार योजना के तहत 100 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने सामाजिक सुधार योजना के तहत 100 करोड़ रुपए की मंजूरी दी है? तो अरुणाचल प्रदेश ने। दोस्तों किस राज्य ने दिया है? तो अरुणाचल प्रदेश, जो पूर्वोत्तर भारत का राज्य है और यह पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा राज्य है अरुणाचल प्रदेश। दोस्तों तो अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? ईटानगर। अरुणाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? कैवल्य त्रिविक्रम परनाइक। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं पेमा खांडू। यहाँ पे राज्यसभा एक है और लोकसभा दो है। दोस्तों अरुणाचल प्रदेश की स्थापना यूनियन टेरिटरी के रूप में 21 जनवरी 1972 को हुई थी और ये राज्य बना 20 फरवरी 1987 को।
पखुई वन्य जीव अभ्यारण्य, नामदफा बाघ रिजर्व, कमलांग बाघ रिजर्व, मौलिंग राष्ट्रीय उद्यान, दिवांग वन्य जीव अभ्यारण्य, टैली घाटी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो अरुणाचल प्रदेश में है। ब्रह्मपुत्र नदी दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी कहाँ से निकलती है? तो यह तिब्बत के मानसरोवर झील से निकलती है, जहां इसे यरलुंग तसांगपो के नाम से जानते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में क्या कहते हैं? यरलुंग तसांगपो दोस्तों। और यह भारत में अरुणाचल प्रदेश में पहले प्रवेश करती है और अरुणाचल प्रदेश में एक दर्रा है यांग्याप दर्रा, वहीं से यह नदी भारत में प्रवेश करती है। संगेस्तर झील और संगेस्तर तसो ये कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में, जिसका अन्य नाम है कोयली झील। दोस्तों बोमडिला दर्रा, यांग्याप दर्रा और दीफू दर्रा अरुणाचल प्रदेश में है। पासी घाट हवाई अड्डा कहाँ है? अरुणाचल प्रदेश में। सेला सुरंग अरुणाचल प्रदेश के ईटानगर में है। अरुणाचल प्रदेश की सीमा लगती है चीन से, म्यांमार से, नागालैंड से, असम से, भूटान से लगती है दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश का प्राचीन नाम नेफा है और सर्वप्रथम सूर्योदय अरुणाचल प्रदेश में ही होता है। पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो अरुणाचल प्रदेश है पूर्वोत्तर भारत का सबसे बड़ा राज्य दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, विश्व जूनियर शतरंज चैंपियनशिप किसने जीता है? तो विश्व जूनियर शतरंज चैंपियनशिप जीता है दिव्या देशमुख ने दोस्तों। किसने जीता है? तो दिव्या देशमुख ने जीता है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में कहाँ अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला आयोजित किया गया है? तो नेपाल में दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय पर्यटन मेला का आयोजन हुआ है। कहाँ हुआ है? नेपाल की राजधानी काठमांडू में। तो दोस्तों नेपाल की कैपिटल तो मैंने तुरंत बोला अभी काठमांडू है। यहाँ की करेंसी है नेपाली रूपी। यहाँ के प्रेसिडेंट है रामचंद्र पौडेल और प्राइम मिनिस्टर हैं अर्थात प्रधानमंत्री हैं पुष्प कमल दहल प्रचंड। नेपाल की पर्यटक राजधानी क्या बनी है? पोखरा बनी है। और प्रथम अंतर्राष्ट्रीय इंद्रधनुष पर्यटन सम्मेलन दोस्तों काठमांडू में ही हुआ है। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस राज्य के स्मृति भूकंप स्मारक संग्रहालय, स्मृति भूकंप स्मारक संग्रहालय जिसका नाम स्मृति वन स्मारक संग्रहालय को यूनेस्को के प्रिक्स पुरस्कार के लिए चुना गया है? दोस्तों यह किस राज्य में है? तो यह गुजरात में है दोस्तों। गुजरात के स्मृति वन स्मारक संग्रहालय को दोस्तों प्रिक्स पुरस्कार के लिए चुना गया है और ये यूनेस्को देती है प्रिक्स पुरस्कार दोस्तों। इसके तहत विश्व के सात, सात दोस्तों, सात नहीं सात, यहाँ सात कर लेना, सात खूबसूरत संग्रहालय में एक माना गया है स्मृति वन स्मारक संग्रहालय को दोस्तों। आपको इमेज में दिख रहा होगा दोस्तों, यही है स्मृति वन स्मारक संग्रहालय मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, जो कहाँ है? तो गुजरात में दोस्तों। मेरे प्यारे दोस्तों देखो, अब यूनेस्को, तो यूनेस्को का फुल फॉर्म है United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation और इसका हेडक्वार्टर फ्रांस की राजधानी पेरिस में है। इसके डायरेक्टर जनरल कौन है? आंद्रे अजेलो है। और इसकी स्थापना कब हुई? 16 नवंबर 1945 को यूनेस्को की स्थापना हुई दोस्तों। दोस्तों पेरिस कौन से रिवर के किनारे है, ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में आपको। दोस्तों अब गुजरात में दोस्तों यह स्मारक था स्मृति वन स्मारक संग्रहालय, तो गुजरात की राजधानी क्या है? गांधीनगर। गुजरात के गवर्नर कौन है? आचार्य देवव्रत। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? भूपेंद्र भाई पटेल। गुजरात में राज्यसभा 11 है और लोकसभा 26 है। काकरापारा परियोजना ताप्ती नदी पर गुजरात में है। उकाई परियोजना भी दोस्तों ताप्ती नदी पर ही है और गुजरात में है। पोरबंदर लेक वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ है? तो गुजरात में है पोरबंदर लेक वन्य जीव अभ्यारण्य। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, मेरे दोस्तों रतन महल वन्य जीव अभ्यारण्य, वंसदा राष्ट्रीय उद्यान, थोल झील वन्य जीव अभ्यारण्य, बाधवाना आर्द्रभूमि, जंगली गधा अभ्यारण्य, ब्लैक बक राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? तो गुजरात में है दोस्तों। दोस्तों अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने दोस्तों हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल विवाह को रोकने के लिए मासिक वजीफा देने की घोषणा की है? हाल ही में दोस्तों यहाँ टाइपिंग मिस्टेक सही कर लेना। हाल ही में किस राज्य सरकार ने, हाल ही में किस राज्य सरकार ने बाल विवाह को रोकने के लिए मासिक वजीफा देने की घोषणा की है? तो असम ने दोस्तों, असम ने बाल विवाह को रोकने के लिए मासिक वजीफा देने की घोषणा की है। अब असम ने दोस्तों घोषणा की है। मेरे प्यारे लाल एवं लालियों, आज आपको बताना है कमेंट बॉक्स में उत्तराखंड के बारे में कि उत्तराखंड के बारे में आप क्या-क्या जानते हो, ये संपूर्ण जानकारी आपको देनी है कमेंट बॉक्स में। दोस्तों असम, तो असम की राजधानी क्या है? दिसपुर। असम के गवर्नर कौन है? तो गुलाब चंद्र कटारिया हैं असम के राज्यपाल, और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं हेमंत बिस्वा शर्मा। यहाँ पर राज्यसभा सीट 7 है और लोकसभा सीट 14 है। मानस राष्ट्रीय उद्यान, नमेरी राष्ट्रीय उद्यान, राजीव गांधी औरंग राष्ट्रीय उद्यान, चक्रशिला वन्य जीव अभ्यारण्य, नामबोर वन्य जीव अभ्यारण्य, देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान, पोबा वन्य जीव अभ्यारण्य, रायमोना राष्ट्रीय उद्यान और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम में है। काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान दोस्तों कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए प्रसिद्ध है, तो यह एक सींग वाला गेंडा के लिए प्रसिद्ध है राष्ट्रीय उद्यान। गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा गुवाहाटी में है। दोस्तों असम का मुख्य लोक नृत्य बिहू है और असम में ही दोस्तों सबसे प्राचीन तेल क्षेत्र है डिगबोई में। असम की सीमा लगती है दोस्तों अरुणाचल प्रदेश से लगती है, नागालैंड से लगती है, मणिपुर से लगती है और मेरे लाल एवं लालियों मेघालय से लगती है, इधर त्रिपुरा से लगती है और इधर मिजोरम से लगती है और इधर दोस्तों पश्चिम बंगाल से लगती है और यहाँ पर भूटान है दोस्तों। तो अरुणा असम की सीमा लगती है भूटान से, अरुणाचल प्रदेश से दोस्तों, नागालैंड से, मणिपुर से, मिजोरम से, त्रिपुरा से, मेघालय से और बांग्लादेश दोस्तों, और इधर पश्चिम बंगाल से लगती है असम की सीमा मेरे लाल एवं लालियों। असम के प्रमुख झील है हफलोंग झील, चडुम्बी झील, दिघाली पुखरी भी झील, शिवसागर झील, तमरंगा झील, डिगबोई झील, तिपोर बिल और सोन बिल। कहाँ है? असम में। विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप कौन सा है? तो मांजुली है विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप मेरे प्यारे लाल एवं लालियों। मेरे प्यारे दोस्तों, हमारा अगला प्रश्न है, मोदी मंत्रिमंडल 2024 में कुल कितनी महिलाओं को शामिल किया गया है? तो मोदी मंत्रिमंडल 2024 में दोस्तों सात महिलाओं को शामिल किया गया है। कितने महिलाओं को? सात महिलाओं को दोस्तों। देखो दोस्तों, मोदी मंत्रिमंडल के कैबिनेट मंत्री को देखते हैं। रक्षा मंत्री कौन है? राजनाथ सिंह। गृह और सहकारिता मंत्री कौन है? अमित शाह। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? नितिन जयराम गडकरी। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री और रसायन और उर्वरक मंत्री कौन है? जेपी नड्डा। कृषि और किसान कल्याण मंत्री और ग्रामीण विकास मंत्री कौन है? शिवराज सिंह चौहान। वित्त मंत्री और कॉरपोरेट मामलों के मंत्री कौन है? निर्मला सीतारमन है दोस्तों। दोस्तों, विदेश मंत्री कौन है? डॉक्टर सुब्रमण्यम जयशंकर, एस जयशंकर। आवास और शहरी मामलों के मंत्री और बिजली मंत्री कौन है? मनोहर लाल खट्टर। भारी उद्योग मंत्री और इस्पात मंत्री कौन है? एच डी कुमारस्वामी। वाणिज्य और उद्योग मंत्री कौन है? पीयूष गोयल। शिक्षा मंत्री कौन है? धर्मेंद्र प्रधान है दोस्तों। सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग मंत्री कौन है? एमएसएमई मंत्रालय किसके पास है? तो जीतन राम मांझी के पास दोस्तों है। मेरे प्यारे दोस्तों, देखो, पंचायती राज मंत्री तथा मत्स्य पालन, पशुपालन और डेयरी मंत्री कौन है? तो राजीव रंजन सिंह उप ललन सिंह है। बंदरगाह, जहाजरानी एवं जलमार्ग मंत्री कौन है? सर्बानंद सोनोवाल हैं। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री कौन है? डॉक्टर वीरेंद्र कुमार दोस्तों हैं। नागरिक उड्डयन मंत्री कौन है? किंजरापू राममोहन नायडू के पास नागरिक उड्डयन मंत्रालय है दोस्तों। दोस्तों, उपभोक्ता मामले, खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मामले और नवीन और नवीनकरणीय ऊर्जा मंत्री कौन है? तो प्रहलाद जोशी हैं। जनजाति मामलों के मंत्री कौन है? जुएल ओरांव। दोस्तों, वस्त्र मंत्री कौन है? गिरिराज सिंह। रेल मंत्री, सूचना एवं प्रसारण मंत्री और इलेक्ट्रॉनिक्स एवं सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कौन है? तो अश्विनी वैष्णव है। मेरे प्यारे लाल एवं लालियो। मेरे दोस्तों, संचार मंत्री और पूर्वोत्तर क्षेत्र विकास मंत्री कौन है? ज्योतिरादित्य एम सिंधिया। पर्यावरण एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री कौन है? भूपेंद्र यादव है। संस्कृति मंत्री तथा पर्यटन मंत्री कौन है? गजेंद्र सिंह शेखावत। महिला एवं बाल विकास मंत्री कौन है? अन्नपूर्णा देवी है। संसदीय कार्य मंत्री तथा अल्पसंख्यक कार्य मंत्री कौन है? किरण रिजिजू है। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? हरदीप सिंह पुरी है दोस्तों। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री मेरे लाल एवं लालियो।
मेरे प्यारे दोस्तों, श्रम और रोजगार मंत्री और युवा मामले और खेल मंत्री कौन है? डॉक्टर मनसुख मंडाविया। कोयला मंत्री और खान मंत्री कौन है? जी किशन रेड्डी हैं। खाद्य प्रसंस्करण और उद्योग मंत्री कौन है? चिराग पासवान। जल शक्ति मंत्री कौन है? तो सी आर पाटिल हैं जल शक्ति मंत्री। दोस्तों मेरे प्यारे दोस्तों, आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि बिजली मंत्री के बिजली मंत्रालय और शिक्षा मंत्री कौन है। दोस्तों बिजली मंत्री कौन है और शिक्षा मंत्री कौन है, इस दोनों प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अगला प्रश्न हमारा है, हाल ही में किस बैंक ने MSE digital business loan launch किया है? तो भारतीय स्टेट बैंक ने दोस्तों M S M E S M E digital business loan launch किया है। तो भारतीय स्टेट बैंक का हेडक्वार्टर मुंबई में है। भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना हुई थी 1 जुलाई 1955 को। और भारतीय स्टेट बैंक के चेयरमैन कौन हैं? तो दिनेश कुमार खरा हैं भारतीय स्टेट बैंक के चेयरमैन। मेरे लाल एवं लालियो मेरे प्यारे दोस्तों, अब हम पिछले दिन के करंट अफेयर को रिवीजन करते हैं। वैश्विक पवन दिवस कब मनाया गया? 15 जून को। मिनट मैन थ्री मिसाइल का परीक्षण किस देश ने किया है? अमेरिका ने किया दोस्तों, प्रशांत महासागर में। घरों की कीमत में विश्व में सर्वाधिक महंगा शहर कौन बना है? तो मनीला बना दोस्तों। दोस्तों जी सेवन देशों ने किस देश को 50 बिलियन डॉलर का लोन देने पर सहमति जताई है? तो यूक्रेन को। A fly on the RBI wall पुस्तक के लेखक कौन है? तो अल्पना किलवाला के द्वारा लिखा गया है a fly on the RBI wall. दोस्तों दोस्तों हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने प्रधानमंत्री श्री पर्यटन हवाई सेवा का शुभारंभ किया है? मध्य प्रदेश ने दोस्तों। हाल ही में किस राज्य के जोशी मठ का नाम फिर से बदलकर ज्योति मठ कर दिया गया? उत्तराखंड। फादर डे कब मनाया जाता है दोस्तों? 16 जून को मनाया जाता है फादर डे। हाल ही में कहाँ नए आधिकारिक न्याय सुधारों पर विधि सम्मेलन का आयोजन हुआ है? तो कोलकाता में हुआ है दोस्तों। कहाँ पर हुआ है? कोलकाता में। हाल ही में दक्षिण अफ्रीका के राष्ट्रपति फिर से कौन निर्वाचित हुए हैं? तो सिरिल रामफोसा निर्वाचित हुए हैं। Kantar brands most valuable global brands report में किस ब्रांड ने प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो एप्पल ने दोस्तों प्रथम स्थान प्राप्त किया है। तो ये दोस्तों मैंने आपको पिछले दिन के करंट अफेयर को रिवीजन करवाया। मैंने कल आपसे तीन प्रश्न किया था, वो तीन प्रश्न हमारा था जिसका जवाब देना था कमेंट बॉक्स में आपको कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सेवन शिखर सम्मेलन में हिस्सा लेने किस देश की यात्रा पर गए हैं? तो इटली की यात्रा पर गए हैं। दोस्तों इटली के राष्ट्रपति कौन है और इटली के प्रधानमंत्री कौन है, ये बताओ आप कमेंट बॉक्स में। किस देश में जन औषधि केंद्र स्थापित करने के लिए भारत से सहायता मांगी है? दोस्तों तो नेपाल ने सहायता मांगी है भारत से जन औषधि केंद्र स्थापित करने के लिए। नाइट्रोजन ऑक्साइड उत्सर्जन करने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन बना है? भारत। पहला कौन है दोस्तों? चाइना है। मेरे प्यारे दोस्तों आज का आपका तीन प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। वैश्विक पवन दिवस कब मनाया गया? मिनट मैन थ्री मिसाइल का परीक्षण किस देश ने किया है? और घरों की कीमत में विश्व में सर्वाधिक महंगा शहर दोस्तों कौन है? और भारत में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर है? तो इस प्रश्न का जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। ये था हमारा आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच मेरे प्यारे लाल एवं लालियों।